हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं sadhana Pandey marg darshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं बात करूंगी दिवाली पूजा में कौन-कौन सी सामग्री आपको ज़रूर लगती है और उसे आप अवश्य रखें। तो देखिए, शास्त्रोक्त जो जानकारियाँ मैं देने जा रही हूँ, बिल्कुल हमारे शास्त्रों में कहा गया है, उन्हीं के आधार पे मैं देने जा रही हूँ। बहुत लोग पूछते हैं दिवाली में व्रत रखना अनिवार्य है या नहीं, तो ऐसा कोई नियम नहीं है, ना मैंने कहीं पढ़ा है कि दिवाली में व्रत रखा जाता है। हाँ, जितना हो सके आप श्रद्धा से पूजन करें, प्रार्थना करें, यही चीज़ें बताई गई हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि ये जो लक्ष्मी और गणेश जी आप देख रहे हैं, वो आप जो धनतेरस के दिन लाएंगे, इस बात का ध्यान रखें। दूसरी महत्वपूर्ण चीज़ कि देखिए, उनके लिए आप कुछ वस्त्र, जैसे मैंने देखिए मूर्ति को वस्त्र ज़रूर पहनाया है। तो एक चीज़ बता दूं, आप दिवाली की जितनी ही पूजा आप जितने वैभवपूर्ण तरीके से करेंगे वो आपके लिए काफ़ी सुखदाई होता है। तो जो भी चीज़ें हों आप इस प्रकार आसन ले लें, इस प्रकार देखिए आप देख सकते हैं मैंने छोटे-छोटे जो माला हैं वो लाई, फिर भगवान के लिए कपड़े जिस प्रकार लाएं आप उन्हें पहना लें, पहना लें। पहनाने के बाद जो आप ये आपके घर के मंदिर में यदि कोई गणेश जी लक्ष्मी जी की फ़ोटो हो तो उन्हें भी आज के दिन ज़रूर रखें। और दूसरी चीज़ दोस्तों आपको लगेगी, भगवान विष्णु के साथ आपकी एक फ़ोटो ज़रूर लगेगी जो नारायण के साथ हो। बहुत लोग ये गलतियां करते हैं कि दिवाली की पूजा में नारायण का को नहीं बिठाते हैं, तो ये आपको ज़रूर चाहिए कि नारायण को दिवाली की पूजा के लिए ज़रूर रखें। अब देखिए और क्या-क्या चीज़ें चाहिए आपको। जनेऊ चाहिए जो कि दिवाली की पूजा में अनिवार्य है। धनतेरस, धनिया की खरीदारी तो हम धनतेरस पे ही कर लेते हैं, लेकिन ये दिवाली की पूजा में भी होती है। जनेऊ चाहिए, एक जनेऊ नारायण के लिए चाहिए, एक जनेऊ गणेश जी के लिए चाहिए। अब ये है पीला चंदन, ये गणेश जी को चढ़ता है, माँ लक्ष्मी को चढ़ता है और नारायण को भी चढ़ता है। ये है पीला यानी कि ऑरेंज वाला सिंदूर जो कि चढ़ाया जाता है। अब ये है इत्र। इत्र तो आप सभी जानते हैं कि जब दिवाली का पूजन हो रहा है तो इत्र तो हम अवश्य चढ़ाएंगे। ये चीज़ें हैं जिन्हें हम कलश में प्रयोग करेंगे। तो कलश में प्रयोग करने के लिए ये हल्दी की गांठ है, सुपारी है, सिक्का है, तो ये आप रख लीजिए। और ये कलावा है, आप जानते हैं कि वस्त्र स्वरूप कलावा अर्पित किया जाता है, तो ये चीज़ें होनी ही चाहिए। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें करने के बाद जो है आपको भगवान की पूजा के लिए जो भी फल फूल मिल सके आपको वो ज़रूर रखें। और फूल, फूल में जो है वह माँ लक्ष्मी को कमल का फूल विशेष प्रिय है, तो मुझे तो नहीं मिल पाए, यदि आपको मिले तो आज के दिन ज़रूर रखें, इससे माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा होती है। तो फल रख लें, फूल रख लें। और एक चीज़ और महत्वपूर्ण बता रही हूँ, देखिए इन दानों से आप परिचित भी होंगे। ये दाना है कमल गट्टे का बीज। तो कमल या फिर कमल गट्टे का बीज दिवाली पूजा में ना हो तो पूजा ही अधूरी मानी जाती है, तो ये जो है वो ज़रूर रख लें आप।
एक चीज़ और बता दूं दोस्तों कि आपके पास चाहे जितने भी आपने गौरी गणेश का पूजन किया, पर गोबर की जो गौरी होती हैं, गणेश होते हैं, उनका पूजन बहुत शुभ होता है। तो यदि वो हो तो आप ज़रूर रखें, मौली की गणेश जी बना लें। और हल्दी का प्रयोग भी, यानी कि हल्दी की जो गांठ होती है साबुत, वो भी धनिए के साथ पूजन में प्रयोग होती है, तो वो रख लें। धूप बत्ती ज़रूरी है, यानी कि धूप बत्ती अगरबत्ती जो जलाएं आप, वैसे कहा जाता है कि धूप बत्ती ही शुभ होती है, अगरबत्ती में इसलिए नहीं जलाया जाता है क्योंकि उसमें बांस होता है, बांस का प्रयोग यानी कि वंश का नाश करता है उसको जलाने से, तो इसलिए इस जो धूप बत्ती आती है उसी का आप प्रयोग करें। अब बारी आती है अक्षत की। आप अक्षत जानते हैं, अक्षत तो हर पूजा पाठ में प्रयोग होती है। हाँ, एक चीज़ और बता दूँ, देखिए इस तरह मैंने कलश को रख लिया है। कलश जो है दिवाली पूजा में बहुत लोगों के यहाँ नारियल के ऊपर रखा जाता है, तो नारियल जो है दिवाली में जितनी भी पूजा आप करेंगे वो आपको इसी प्रकार से करनी है, यानी कि दीप कलश प्रज्वलित करके ही करनी है। तो कलश को मैंने पहले ही रख लिया, बना लिया कि आपको दिखाने में बहुत ज़्यादा समय न लगे। देखिए अब जो महत्वपूर्ण चीज़ दिखाने जा रही हूँ उस पर आपका ध्यान जाना चाहिए। देखिए दिवाली पूजा में होता क्या है कि बाती जो प्रयोग होती है वो इस प्रकार की होती है, यानी कि लंबी बाती का प्रयोग होता है। मेरे कहने का तात्पर्य है कि जो लंबी बाती होती है उस बाती का ही दिवाली पूजा में प्रयोग होता है। कहा जाता है कि चिर लक्ष्मी की प्राप्ति कराती है। अब बारी आती है आपकी दक्षिणा, यानी कि सभी पूजा जब आप पूर्ण कर लेंगे तो ये पैसे जो रख करके द्रव्य कुछ ना कुछ देवता को द्रव्य भी समर्पित किया जाता है। तो इक्यावन, इक्कीस, ग्यारह जो भी हो आप ज़रूर उन्हें समर्पित करें। इसके बाद जो आप दक्षिणा भगवान को चढ़ा रहे हैं उसके बाद वो मंदिर इत्यादि में दान कर सकते हैं। ब्राह्मण पुरोहित यदि आपके यहाँ आते हैं तो आप उन्हें दान करें। अब बारी आती है तेल की। दिवाली पूजा जो है वो सरसों के तेल के दीप से होती है और घी से ज़रूर होती है। घी ज़रूर चाहिए और सरसों के तेल का दीपक इसमें विशेष होता है, तो वो जलाया जाता है। अब बारी आती है कि घी, देखिए पांच दीपक जो यहाँ प्रज्वलित होंगे पूजा के पास वो घी के ही प्रज्वलित होते हैं और एक कलश पे दीप जो प्रज्वलित होता है वो भी घी का होता है और पूरी रात वो जलता ही जलता है। तो इस बात का ध्यान रखें कि जो इस पे दीप आप प्रज्वलित करेंगे वो पूरी रात जले। तो इस तरह सा इस तरह से थोड़ा सा बड़ा दीपक जो है आप ले लें और पूरी रात जो है उसे जलाएं। अगला चीज़ बता दूं दोस्तों कि इस तरह से दीपक जैसे मैंने रख लिया है, देखिए इस तरह से कुछ दीपक रख लिए जाते हैं, उनको उनमें बाती तेल इत्यादि भर करके रख कर और दीपक प्रज्वलित करने से पहले जो है कुछ अक्षत और फूल हाथों में इस प्रकार रख करके और माँ लक्ष्मी, देखिए हाँ, माँ लक्ष्मी का आह्वान करते हुए सब सर्वप्रथम दीपकों की पूजा होती है, तब जाकर इन्हें प्रज्वलित किया जाता है। दीपक प्रज्वलित करने में घर का जो मुखिया होता है वो प्रज्वलित करे तो विशेष शुभ माना जाता है। तो इस तरह आप भी थाली में एक दीपक रख लें। उसके बाद आप इन दीपकों के पूजन करने के बाद, इन्हें प्रज्वलित करने के बाद आप चाहे अन्य और दीपक कितने भी जलाएं कहीं रखें, लेकिन एक थाली में दीपकों को रखकर पूजन करना अनिवार्य होता है।
अब आप जानते हैं इस फल से तो सभी लोग परिचित हैं। इस फल को श्रीफल, नारियल जो भी कहें वो कहा जाता है। तो जब आपकी पूजा प्रारंभ होगी तो आप माँ लक्ष्मी को नारियल भी ज़रूर भेंट करेंगे। कहा जाता है कि नारियल साक्षात माँ लक्ष्मी का स्वरूप है। तो हम यहाँ तो नहीं रखेंगे क्योंकि दिवाली में दीप कलश की मान्यता है, लेकिन अंत में आप जो सारी पूजा संपूर्ण कर लें तो नारियल ज़रूर चढ़ाएं। तो मैंने अपनी वीडियो में बताया है, आप नारियल ज़रूर लाएँ दिवाली में, तो आप धनतेरस में तो ये काम आप ज़रूर करें। अब बारी आती है दोस्तों भोग प्रसाद समर्पित करने की। तो जो भी चीज़ें आप समर्पित करें, देखिए बतासे तो आप अनिवार्य रूप से समर्पित करेंगे। कुछ लोगों के यहाँ खील भी ज़रूर चढ़ाया जाता है तो वो समर्पित करें। अब ये लड्डू है जो कि गणेश जी को ज़रूर चढ़ता है तो लड्डू है। और ये दूध की बनी मिठाई है, माँ लक्ष्मी को चढ़ती है, बतासे माँ लक्ष्मी को चढ़ते हैं, ये भी कुछ मिठाई है जो कि चढ़ेगी। और ये मेवे, मेवे मान्यता है कि मेवे चढ़ाने से दिवाली में घर में बरकत आती है, तो आप कुछ भी मेवे हो आप ज़रूर रखें। और ये जो सामग्री थी वो ज़रूरी थी और बहुत ज़रूरी चीज़ों के बारे में मैंने आपको बताया और एक सूची तैयार की थी। एक चीज़ और बताऊं दोस्तों, देखिए इस तरह की एक पोटली होती है जो कि बाज़ार में आपको आसानी से मिल जाती है। अब ये पोटली मैं आपको क्यों कह रही हूँ सूची में, तो देखिए आप चाहें तो इस पोटली को आप घर पे कपड़े से सिल कर बना सकते हैं, लेकिन इसे ज़रूर बताएं। इसका मैं जो प्रयोग बताऊँगी आपको वो आप देखेंगे और इसे ज़रूर बताएं, बनाएं। ये ज़रूरी होती है, हमारे धन की पोटली कही जाती है। यदि घर में धन में बरकत नहीं है तो इस पोटली को बनाएं और आप देखें कि किस प्रकार आपके धन में बरकत होती है। तो दोस्तों ये छोटी सी जानकारी थी, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। धन्यवाद।